की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पश्टिम एशिया से अपना बुर्या बिस्तर समेट रहा है यह रपोट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्लान सामने आ गया है युद्ध के सबतर दिन बाद बता चल गया है कि खुद इरान ने इस्रेयल और अमेरिका के खलाफ अपनी रणनीती से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलवार क्या होगा, कहां होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेश्या में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इस्रेयल रोग बाईगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इस्रेयल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि इस्लामिक रिवलुशनली गार्ड, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत छोटी है, इरान का मकसर इस्रेयल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इस्रेयल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरफ फंसते चले चाएं इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल गाजा से शुरू होकर इसरेयल के पॉड़ोसी देशों लेबना, सीरिया, इराक और इसरेयल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान गाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंती संगटन हेजबॉला से भी इसरेयल पर हमला करवा रहा है और इसरेयल के दूसरे पड़ोसी देश, सीरिया में तो खुद इरान मौचूद है उसने वहाँ से इसरेयल को गेर रखा है सीरिया और इसरेयल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अर्क्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पश्चंट एशिया में तानात किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरेयल के पीछे छोड़ दिया हूथी विद्रोहियों फिलिस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरेयल पर मिसाइल चोड़े जा रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौझूद लाल सागर को भी जंग का अखाड़ा बना दिया है वो वहाँ से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने कसम खाई है कि जब तक इसरेयल घाजा में शांत नहीं होगा तब तक लाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा हूथी लड़ा के लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं कि खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तोबा कर ली है इस वज़े से एशिया से योरप और योरप से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफ्रीकी महाद्वीब का लंबा चोड़ा चक्कर लगाना पड़ रहा है जिससे सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पड़ने लगा है इसलिए अमेरिका और ब्रिटन जैसे उसके दोस्तों को लाल सागर की बहरेदारी करनी पड़ रही है हूथी विद्रोहियों से लड़ने के लिए उन्हें अपने जंगी जहाज समंदर में उतारने पड़े हैं और एक दिन पहले तो हूथी विद्रोहियों ने ड्रोन से ऐसे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में 15 ड्रोन मार के रहे तो क्या इरान की चाल में फस गए हैं अमेरिका और इज्रैल अमेरिका और इज्रैल अपने ताकत पर हथियारों और पैसे के दम पर घाजा की जंग लड़ रहे है मगर इरान की आया जेसी के हैट मेजर जनरल हुसैन सलामी ने तो टू कहा कि पश्य मेश्या की जंग ना पैसों से जीती जा सकती है ना हथियारों से उन्होंने अमेरिका पर बेहत दीखा वार किया और पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपज़ा अमेरिका को जीत दिला पाएगा क्या अमेरिका इराक में टिक पाएगा क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया क्या अमेरिका करोणो डॉलर खर्च करके लिबनान या यमन में कुछ हासिल कर पाया या फिर उसे हार कर मैदान शोड़ना पड़ा इरान के मेजर जनरल ने अमेरिका पर जो सवाल उठाए वो एहम है अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी मगर दो दशकों में भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पाए तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इसरैल के खिलाफ अपना हतियार बनाना चाहता है क्या खाजा को इसरैल के लिए अफगानिस्तान बना देगा ईरान क्या इरान इस्राइल का वही हश्र करने वाला है जो एराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्योतों के बाद अमेरिका सुपर पावर पन करोबरा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है और जैपूर से बड़े कावर आपको बता दे जेजेयाम यानि की जल जीवन मिशन में ब्रस्टाचार का महा बड़ा कुलासा हुआ है एन जेजेयाम की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्टाचार का कुलासा हुआ है केद्र की थर्ड पाटी इंस्पेक्शन्स के निर्देशों की धज्जिया उड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहे बीच में जैपुर से बड़ी खबर जेजेम में महा भ्रश्चाचार का बड़ा खुलासा किया गया है साप हो गया कि घटिया सामागरी का सामान इस्तमाल किया गया था घटिया सामागरी के पाइप जंक लगे हुए पाइप का इस्तमाल किया गया था लगाता जो जेजेम के कारियों में कई चौकारे वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है डी पी आर में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वाल्टी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुकतान किया गया है जहां स्रिपोर्टर में भारी आने मताओं का ए हुए है एक महा भ्रस्टा चार का पॉल अब सामने आ गया है राकेश अब बिल्कुर देखिए जिस तरीके से लगातार जल जीवन विसन में भ्रस्टा चार के मामले उजागर करता रहा है उसके बाद राश्टिय जल जीवन विसन जो केंदर सरकार की एक बहुत बड़ी ए भ्रस्टा चार हुआ है यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चोकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के पाइपों की गुर्वत्ता भी जांस नहीं की गई और रनिंग विलो का ही ध्यक्तार कर दिया गया जहां पैप जो लोहे का पैप लगमख दो से धाई हजार रुपे का एक अगर माने हम तो वो फाईप की जगए एक टीर्ड ही सो रुपे का पैप लगया गया गया जो नीव रखी गई जल जीवन मिशन के कारियों की उनमें भी भृषटाचार सामने आया है। बलकि जल्दाई विभागे उच अधिकारी भी शामिज़ थे क्योंकि जिस तरिके से भुक्तान किया गया है कारियों का वहां पर फर्ड प्रॉटि इंस्पेक्षन के दिसा निर्देत जो है केंदरिय जलसकी मंतराले ने जारी किये थे और third party inspection के बाद ही इन विलोका भुक्तान होना था लेकिन यहां राजस्तान में जो निर्माण कारी हुए हैं उनकी जाच के लिए third party के लिए manpower ही नहीं था यानी बिना कारियों की गुनवत्ता, बिना निर्माण समगरी की गुनवत्ता की जाच के ही जो अधिकारियों ने ठे के दारों के को जो विभा के अधिकारी और अनों ने जो है कहीं ना कहीं बचाया है और उनके साथ उनकी मिली भकत सनलिपता भी सामने आई है जो पाइप लगाए गए है डियाई पाइप और जो एस्टीपी पाइप है उन पाइपों के लिए जो फैक्टरी के दिसा निर्दे इसका मतलब ये है कि इतना बड़ा बड़े सीमा पर भरस्टाचार और किया गया है और इसलिए जब बारिश या मौसम खराब होता है तो जीवन लोगों के अस्तिवेस्ट हो जाते सरकों पर पानी जल भराव की समस्या आने लगती है बहुत बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारी देने के लिए इस खबर पर तो जेजिया में महाप्रस्टाचार का महाकुलासा हुआ है नैशनल यानि की केंदर जल जीवल मिशन ने